जय श्री श्याम दोस्तों, स्वागत है ब्यूटी एंड गार्डनिंग चैनल में। आज आपके साथ चार ऐसे काम शेयर करने वाली हूँ जिनको अगर आप अप्रैल महीने में कर लेते हैं तो मई जून वाली भी गर्मी आपके प्लांट अच्छे से बर्दाश्त कर लेंगे और आपके प्लांट हरे भरे रहेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला और बहुत ही इंपॉर्टेंट काम ये है दोस्तों कि अगर आपके पास टेरेस गार्डन है तो आपको ग्रीन नेट लगवा लेनी चाहिए। ग्रीन नेट से हमारे प्लांट्स पर डायरेक्ट जो आफ्टरनून वाली सनलाइट होती है वो नहीं आती है और हमारे प्लांट जलते नहीं है, मरते नहीं हैं। तो ये काम बहुत ज़रूरी है, आपको कर लेना चाहिए। अगर आपके बालकनी गार्डन है या फिर आप अपने टेरेस पर नेट नहीं लगा सकते हैं या आपके पास नहीं है तो जो नेक्स्ट टिप है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। वैसे ग्रीन नेट लगाने से बहुत सही रहते हैं कि प्लांट हमारे तेज़ धूप से और डायरेक्ट सनलाइट से और जो तेज़ हवाएँ, गर्म हवाएँ चलती हैं उनसे हमारे प्लांट बचे रहते हैं। नेक्स्ट काम ये है दोस्तों कि आपको अपने प्लांट को ग्रुप में रखना है। आप अपने प्लांट को जितना ग्रुप में रखेंगे तो उनमें मॉइस्चर लंबे टाइम तक बना रहेगा और आपके प्लांट जो है मुरझाएंगे नहीं या जो हमारे तेज़ गर्मी से प्लांट जो झुलस जाते हैं, पत्तियां जल जाती है, वो नहीं होगा। तो इसके लिए दोस्तों मैं क्या करती हूँ, मैंने देखिए इस एरिया में ऐसे प्लांट रखे हैं जो ज़्यादातर पत्तियों वाले पौधे हैं, है ना। तो आप ऐसे प्लांट्स को एक ग्रुप में बना करके रख सकते हैं या फिर जो प्लांट छोटे हैं, चाहे वो फ्लावरिंग वाले भी हैं, अगर वो छोटे हैं, नई कटिंग्स हैं, तो आप उनको इस तरीके से ग्रुप में रखें। क्योंकि जब मई जून की तेज़ गर्मी होती है उसमें जो हमारी नई कटिंग्स हैं या फिर जो हमारे छोटे पौधे हैं या पत्तों वाले पौधे हैं वो बहुत जल्दी से जल जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। और मैंने अपने इस एरिया में वो प्लांट्स रखे हैं जिनमें फ्लावरिंग होती है और जो समर्स के फ्लावरिंग प्लांट है, जैसे कि सदाबहार हो गया, पर्सलिन पॉर्चुलका हो गया, है ना, इसके अलावा आप कनेर का हो गया, ये प्लांट जो है बोगनविला हो गया, इनको आप ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ थोड़ी देर, ज़्यादा देर के लिए धूप आती हो। यहाँ पर भी जो है हाफ डे की सनलाइट आती है और हाफ डे जो है ग्रीन नेट की जो शेड रहती है। इस एरिया में मेरे बहुत कम सनलाइट आती है तो मैंने ऐसे ही प्लांट इस तरफ रखे हैं। तो इस तरीके से आप अपने गार्डन का जो भी एरिया है, चाहे वो बालकनी गार्डन है चाहे वो टेरेस गार्डन है, जैसे भी एरिया है जहाँ धूप ज़्यादा आती है वहाँ फ्लावरिंग प्लांट्स रखिए, जहाँ कम आती है वहाँ जो पत्तियों वाले पौधे हैं वो रख सकते हैं। ग्रुप में रखने से ये जो है मॉइस्चर मेंटेन रहता है और लंबे टाइम तक मॉइस्चर बना रहता है और प्लांट जो है कम जलते हैं और जो लू चलती है उनसे कम ख़राब होते हैं। तो ये टिप बहुत अच्छी है, आप चाहें तो इसको फॉलो कर सकते हैं और प्लांट में अपने रिजल्ट भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगला काम जो बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम अपने प्लांट्स को पानी कैसे देते हैं। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनको जब अपने प्लांट्स पे प्यार आया या फिर जब याद आया तब अपने प्लांट्स को पानी दे दिया, तो अब आपको ऐसा नहीं करना है। मई जून ये दो महीने ऐसे हैं कि अगर आप इनमें अपने प्लांट्स की थोड़ी सी केयर कर लेते हैं तो आपके प्लांट पूरे साल हरे भरे रहने वाले हैं और बहुत अच्छे से चलने वाले हैं। आपको बार बार नए नए प्लांट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो करना क्या है दोस्तों, आपको करना है अपने प्लांट को जब पानी देते हैं उसका एक टाइम फिक्स कर लीजिए। या तो आपको अर्ली मॉर्निंग पानी देना चाहिए नौ बजे से पहले, या फिर आप इनको इवनिंग में भी पानी दे सकते हैं पाँच बजे के बाद, जब थोड़ी सी धूप ढल जाती है उसके बाद अपने प्लांट्स को पानी दीजिए।
मैं क्या करती हूँ, मैं अपने प्लांट्स को इवनिंग में पानी देती हूँ ताकि उनको अच्छे से पानी दे देती हूँ और अच्छे से नहला देती हूँ, ताकि पूरी रात उनके पास होती है पानी को अच्छे से एब्जॉर्व करने की। तो जब नेक्स्ट डे सनलाइट आती है तो वो प्लांट जो है अच्छे से वो भरपूर पानी पिया होता है उसने, तो वो पूरे दिन हाइड्रेट रहते हैं। इसके अलावा मैं अपने प्लांट्स में जो मॉर्निंग और आफ्टरनून में प्लांट में जो है स्प्रे करती हूँ पानी का, या शावरिंग भी कर सकते हैं। इससे जो पत्ते अच्छे से धुल जाती है और पत्तियों में भी जो है मॉइस्चर बना रहता है। तो ये काम आप कर सकते हैं। इससे आपके प्लांट बहुत ही हेल्दी रहने वाले हैं, बहुत ही फ्रेश रहने वाले हैं, क्योंकि जब बहुत तेज़ गर्मी होती है, जब लू चलती है, उस वक्त हमारे प्लांट बहुत डल हो जाते हैं। चाहे आप उसको पानी दे रखा हो, मिट्टी मॉइस्ट हो तो भी ऐसा होता है। तो दिन में दो बार आप उसमें स्प्रे भी कर सकते हैं प्लांट को फ्रेश रखने के लिए। इसी के साथ दोस्तों फोर्थ जो लास्ट हमारा काम है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो आपको क्या करना है कि अगर आपके प्लांट में अच्छे से फ्लावरिंग हो, फ्रूटिंग हो, इसके लिए आपको ये करना है कि आपको अपने प्लांट को कोई भी सॉलिड फर्टिलाइज़र अप्रैल के बाद नहीं देना है, क्योंकि वैसे भी बहुत तेज़ गर्मी है, अब हमको कोई भी सॉलिड फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में नहीं देना है। तो फिर क्या करें ताकि हमारे प्लांट में फ्लावरिंग अच्छी आए? इसके लिए आप अपने प्लांट्स को लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। जैसे कि हम सर्दियों में अपने प्लांट्स को हफ्ते में दस दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र रिपीट करते हैं, हमें अब गर्मियों में पंद्रह से बीस दिन के बाद अपने लिक्विड फर्टिलाइज़र को रिपीट करना है। इससे जो है दोस्तों आपके प्लांट में जो है ग्रोथ भी अच्छी आएगी, फ्लावरिंग फ्रूटिंग भी अच्छी होती है। तो ये सिंपल सिंपल से टिप्स को फॉलो कीजिए, जो मैं फॉलो करती हूँ मैं आपको साथ भी शेयर करती हूँ। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। प्लांट को लेकर के कोई और क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना और अपने प्लांट्स का खूब सारा ध्यान रखिए।